नमस्कार NBT Online पर आपका बहुत स्वागत है माहीरा बेन की सेहत अचानक खराब होने की खबर मिलते ही प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी खुद उनका हाल जानने एहमदबाद के अस्पताल पहुंचे हैं और इस बीच ट्विटर पर पीम मोदी की मा की सलामती की दुआ करते देशों का अमबार लग गया है फर कोई मा की सलामती के लिए इश्वर से प्रार्थना कर रहा है खास बात ये है कि कॉंगर्स नेता राहुल गांधी ने भी इसे लेकर एक दिल छू लेने वाला ट्वीट किया है राहुल ने ट्विटर पर लिखा एक मा और बेटे के बीच का प्यार अनंत और अनमोल होता है मोदी जी इस कठिन समय में मेरा प्यार और समर्थन आपके साथ है मैं आशा करता हूँ कि आपकी माता जी जल से जल स्वस्थ हो जाए राहुल गांधी का ये ट्वीट काफी पसंद किया जा रहा है इसे अब तक हजारों लाइक और रेट् करना चाहिए आपको बता दें कि राहुल गांधी भी अपनी मा सोनिया के बेहत करीब हैं और अक्सर उनका खयाल रखते नजर आते हैं बुधवार को ही मा सोनिया के साथ राहुल गांधी का एक क्यूट सा विडियो भी सामने आया कॉंग्रिस के स्थापना दिवस कारक्रम में राहुल गांधी अपनी मा के गाल छूते हुए क्यूट सी शरारत करते नजर आये थे बहराल आपको बता दें कि ट्विटर पर इस समय हैश्टेग हीराबेन मोदी और हैश्टेग पियमोदी मदर टॉप ट्रेंड कर रहा है ट्विटर पर बहुत सारे यूजर्स हीराबेन की सलामती की दुआए कर रहे हैं हीराबेन को अमदबाद के यूएन महता इंस्टिट आफ कार्डिलोजी एंड रिसर्च सेंटर में भरती करवाया गया है अस्पताल की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि उनकी हालत पिलहाल स्थिर है यहाँ पर आपको ये भी बता दें कि हीराबेन इसी साल जून में 99 साल की हुई है तब ये मोदी ने एक लंबा चोड़ा ब्लॉग लिक कर मां से अपने रिष्टे के बारे में विस्तार से बताया था मोदी अपने हर जनम दिन पर मां से मिलने जरूर आते हैं इसके लावा भी उन्हें जब मौका मिलता है वो घर पहुँच जाते हैं NBT Online की रिपो